rajma चावल का नाम सुन के ही भूख तेज हो जाती है और जब ऐसी rajma सामने हो तो मुँह में पानी भी आ ही जाएगी। तो आइए इसे बनाते हैं, उम्मीद है आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। तो हेलो दोस्तों, आप सभी का Recipeskitchen में बहुत बहुत स्वागत है। आप लोगों से निवेदन है, अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो एक लाइक कर दें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई अच्छी सी रेसिपी लाऊं आप सबको सबसे पहले देखने को मिले। कमेंट करके ज़रूर बताएँ आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी और शेयर भी ज़रूर कर दें। तो दोस्तों यहाँ हमने rajma ले लिया है। तो rajma को हमने रात भर के लिए भिगो लिया है। रात को ही हमने इसे भीगने के लिए रख दिया था। आज सुबह देख सकते हैं आप लोग बहुत ही अच्छे से ये फूल के तैयार हो चुका है। तो पहले हम यहाँ कुछ मसाले पीस लेते हैं इसके लिए। एक बड़े गांठ हमने यहाँ लहसुन का लिया है, इसे छील के डाल देंगे। फिर एक चम्मच हम यहाँ पे जीरा डाल देंगे, आठ से दस काली मिर्ची डाल देंगे। ऐसे हमें पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे, थोड़ा सा पानी डाल के इसका पेस्ट बना के हम रख लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं बहुत ही अच्छा सा हमने पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। तो चूल्हे पे रखेंगे हम कुकर, कुकर में ही बना रहे हैं। यहाँ पे डाल देते हैं थोड़ा सा तेल। तेल थोड़ा इसमें ज़्यादा लगेगा, तीन चम्मच के करीब बड़े चम्मच डालें। आधा से ज़्यादा चम्मच हम यहाँ पे जीरा डाल देंगे, दो तेज पत्ता डाल देंगे। तड़क जाए जब ये अच्छे से, तब यहाँ पे हम डाल देंगे प्याज। तो प्याज हमने तीन लिया है, इसे हमने अच्छे से कट कर लिया है। तीन प्याज लेना है, मीडियम साइज़ के तीन प्याज हैं। इसे हम डाल देते हैं इसमें। इसे हमें भून लेना है, जब तक इसका सुनहरा कलर ना आ जाए तब तक हम इसे भून लेंगे। दोस्तों आज की ये rajma ki sabji में हमने टमाटर का उपयोग बिल्कुल नहीं किया है, बिना टमाटर का बनाया है और बहुत ही अच्छा बना है। आप सभी ज़रूर ट्राई कीजिएगा एक बार। वैसे भी टमाटर में काफ़ी ज़्यादा एटीट्यूड आ गया है तो हम उसे छोड़ ही दिए। हमारा जो प्याज है बहुत ही अच्छे से सुनहरा हो गया है। तो हमने यहाँ पे डाल दिया जो मसाला जो हमने पीस के रखा था, लहसुन जीरा वाला। डेढ़ चम्मच डाल देंगे हम धनिया पाउडर, आधा चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर और मिर्ची आप अपने अनुसार ले लें जितना आपको पसंद हो। इस सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। rajma चावल खाने जितना सुन के बहुत ही मज़ा आता है, लगता है कि बस मिल जाए खाने को। सबको हम अच्छे से कर लिए हैं मिक्स। तो यहाँ पे हम डाल देते हैं अब स्वाद अनुसार नमक। नमक डाल के हम इसे थोड़ा सा भून लेंगे एक मिनट के लिए करीब। ज़्यादा देर हमें नहीं भूनना है, बस एक मिनट के लिए हम इसे भून लेते हैं। प्याज जो है वो बहुत ही अभी बड़ा बड़ा ही है, अभी पूरा अच्छे से गला नहीं है। तो ग्रेवी गाढ़ी बनाने के लिए हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे पानी। देख सकते हैं बहुत ही अच्छा हमारा मसाला का कलर भी आ गया है। तो हम यहाँ डाल देते हैं आधा गिलास के करीब पानी। ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे अभी। इसे करते हैं अच्छे से मिक्स।
फ्लेम को रखेंगे लो और बस इसे अच्छे से मिक्स करके हम इसमें एक सीटी आने के लिए इसे हमें बंद कर देना है, ताकि मसाले जो है वो अच्छे से पक जाए और अच्छे से भुना भी जाए। हम यहाँ पे एक सीटी लगा देते हैं। तो यहाँ देखिए हमने एक सीटी लगा दिया है और हमारा मसाला देख सकते हैं आप लोग कितना अच्छा लग रहा है देखने में, बहुत ही अच्छा लग रहा है। और प्याज जो है काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए कितना यमी लग रहा है मसाला, देखने से ही बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो हम इसे मिक्स कर लेंगे ताकि प्याज जो है वो अच्छे से पूरी गल जाए और ग्रेवी बहुत अच्छी से गाढ़ी बने। तो यहाँ पे फ्लेम को लो रखें ताकि जब मिक्स करें तब तक मसाले भी थोड़ा थोड़ा भुनाता रहे। मसाले अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है, प्याज बहुत अच्छे से गल चुका है। तो यहाँ पे हम डाल देते हैं अब rajma. rajma को हमने पहले से बॉयल नहीं किया हुआ है, डायरेक्ट ही हम इसमें डाल देते हैं और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके हम वापस एक मिनट तक इसे भून लेंगे ताकि मसाला और rajma अच्छे से मिक्स हो जाए। देखने में बहुत ही यमी दिख रहा है, अभी से ही आप सब देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है, बहुत ही यमी दिख रहा है। तो हमने इसे एक मिनट तक इसे भून लेना है। उसके बाद हम यहाँ डाल देते हैं पानी। पानी हमने ढाई गिलास रखा है, आप थोड़ा अपने अनुसार भी रख सकते हैं। तो बस ढाई गिलास पानी डाल के हम इसे अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। यहाँ पे डाल देंगे हम गरम मसाला आधा चम्मच और फिर एक चम्मच के करीब कसूरी मेथी लेना है आपको। गर्म करके फिर इसे हमें क्रश कर लेंगे। कसूरी मेथी गर्म करके ही डालें। इस सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और फिर हम इसे बंद कर लेंगे। बंद करके हमें लो फ्लेम करके हम पाँच सीटी लगाएँ या चार सीटी लगाएँ। चार सीटी लगा के आप चेक कर लें, अगर नहीं ठीक से पका हो तो वापस एक सीटी लगा लें। हमने चार सीटी पे इसे उतार लिया था और काफ़ी अच्छे से ये पक चुका था। लो फ्लेम पे लगाना है। तो बस देखिए हमारा rajma जो है वो बनके हो गया है तैयार चार सीटी के बाद। तो देख सकते हैं बहुत ही अच्छा बनके तैयार हुआ है, देखने में ही बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो चलिए हम इसे निकाल लेते हैं, फिर आप सबको दिखाते हैं। तो देखिए इसकी ग्रेवी भी बहुत ही गाढ़ी बनी है, आप सब ज़रूर बताइए कमेंट करके कैसा लगा। बहुत अच्छे से पक चुकी है, आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिए। अच्छा लगा हो तो शेयर ज़रूर कर दें और लाइक भी कर दें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लें और ऐसी ही अच्छी अच्छी रेसिपी देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। और आप सभी बनाइए, वो भी बिना टमाटर के इतनी स्वादिष्ट rajma ki sabji.